Hello friends, this is Khayati Sethi. Welcome to your own YouTube channel SATGURU INSTITUTE. I hope you all fine. So friends, आज हम करेंगे Mainu course book का Lesson 6 The Homecoming का Part 2 which is written by Nobel laureate Rabindranath Tagore. So friends, last video में हमने लेसन 6 के पार्ट 1 को कर लिया था। जिन्होंने अभी तक पार्ट 1 नहीं किया वो कर लीजिए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। So friends, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है। सो प्लीज़ आप इस वीडियो को एंड तक देखिए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करें और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए। आप टेलीग्राम पर SATGURU INSTITUTE चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। इस चैनल पर आपको सभी चैप्टर्स की वीडियोस के लिंक और चैप्टर्स की पीडीएफ फाइल्स मिल जाएंगी। आप SATGURU INSTITUTE को इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। So friends, video शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि हमने पार्ट 1 कहां तक कर लिया था। So friends, पार्ट 1 में जो फातिक था वो कोलकाता जाने के लिए बहुत उत्सुक था। वो सारा दिन हर मिनट अपने मामा जी से यही पूछता रहता कि वो लोग कोलकाता के लिए कब रवाना होंगे। फातिक सारा दिन बेचैनी में उत्सुक रहता और रात को भी जागता रहता। फातिक इतना ज़्यादा एक्साइटेड था कोलकाता जाने के लिए कि उसने अपनी फिशिंग रॉड, अपनी काइट और अपने मार्बल्स अपने छोटे भाई माखन को हमेशा के लिए वसीयत में दे दिए। वास्तव में जाने के समय में फातिक की माखन के प्रति उदारता असीम थी। So friends, हमने यहाँ तक पार्ट 1 में पढ़ लिया था, तो चलिए अब आगे देखते हैं। The homecoming. When they reached Kolkata, Fatik met his aunt for the first time. So friends, जब फातिक और बिशंबर कोलकाता पहुंचे तो फातिक पहली बार अपनी मामी से मिला था। She was by no means pleased with this unnecessary addition to her family. Fatik की मामी फातिक को देखकर बिल्कुल भी प्रसन्न नहीं थी, बिल्कुल भी खुश नहीं थी। वो अपनी फैमिली, अपने परिवार में किसी भी तरह की अनावश्यक वृद्धि से प्रसन्न नहीं थी। वो ये नहीं चाहती थी कि फातिक उनके पास रहे, उनके साथ रहे। She found her own three boys quite enough to manage without taking anyone else. Fatik की मामी के खुद के 3 लड़के थे, खुद के 3 बच्चे थे और बिना किसी और बच्चे को लिए अपने तीनों बच्चों को संभालना उसके लिए काफ़ी था, पर्याप्त था।
And to bring a village lad of 14 into their midst was terribly upsetting. और अब ऊपर से फातिक आ गया जो गांव का 14 साल का लड़का था। फातिक उनके परिवार में शामिल हो चुका था। फातिक की मामी के लिए फातिक को अपने परिवार में शामिल करना और ऊपर से उसको संभालना, उसके लिए ये बेहद परेशान करने वाली बात थी। Bishambar should really have thought twice before committing such an indiscretion. वास्तव में फातिक को कोलकाता लाने से पहले बिशंबर को दो बार सोचना चाहिए था। उसे ये सोचना चाहिए था कि उसकी खुद की अपनी फैमिली है, खुद के उसके तीन बच्चे हैं। बिशंबर को फातिक के बारे में भी सोचना चाहिए था। उसे ये सोचना चाहिए था कि 14 साल का गांव का लड़का नए शहर में नए लोगों के साथ नए वातावरण में कैसे अपने आप को एडजस्ट कर पाएगा। इन सभी बातों के बारे में बिशंबर को सोचना चाहिए था। ऐसी बेसमझी करने से पहले उसे दो बार सोचना चाहिए था। So friends, बिशंबर की इस बेसमझी से हमें ये पता लगता है कि वो दूरदर्शी नहीं था, वो दूर की नहीं सोचता था। उसे सिर्फ अपनी बहन का दुख दिखाई दिया, ना तो उसने अपने परिवार के बारे में सोचा और ना ही फाती के बारे में सोचा। फाती को अपने साथ कोलकाता ले जाना ही उसकी सबसे बड़ी गलती थी। In this world there is no worse nuisance than a boy at the age of 14. इस संसार में, इस दुनिया में 14 साल का लड़का सबसे बुरी बाधा है, सबसे बड़ी रुकावट है। He is neither ornamental nor useful. 14 साल का लड़का ना तो देखने में सुंदर होता है और ना ही उपयोगी होता है। It is impossible to shower affection on him as on a smaller boy. 14 साल के लड़के पर छोटे बच्चों की तरह स्नेह की बौछार करना भी असंभव होता है। यानी कि 14 साल के लड़के को छोटे बच्चों की तरह प्यार भी नहीं किया जा सकता। And he is always getting in the way. और 14 साल का लड़का हमेशा किसी न किसी कार्य में, किसी न किसी काम में विघ्न डालता है, रुकावट डालता है। If he talks with a childish lisp, he is called a baby. अगर 14 साल का लड़का बच्चों जैसे तुतलाता है तो उसे बच्चा कह दिया जाता है। And if in a grown up way, he is called impertinent. और अगर वो सयाने तरीके से बड़े लोगों की तरह बात करता है तो उसे असभ्य, अशिष्ट कह दिया जाता है। In fact talk of any kind from him is resented.
असल में 14 साल का लड़का किसी भी प्रकार की बात करे, चाहे अच्छी करे चाहे बुरी करे, उसकी हर एक बात का विरोध किया जाता है। अगर वही बात कोई बड़ा कह दे तो वो सही माना जाता है, अगर 14 साल का लड़का कह दे तो उसका विरोध किया जाता है। Then he is at the unattractive growing age. इसके अलावा 14 साल का लड़का बदसूरत दिखाई देता है और बढ़ती उम्र में होता है। He grows out of his clothes with indecent haste. 14 साल का लड़का बड़ी ही तेजी से बढ़ता है, अशोभनीय जल्दबाजी में बढ़ता है। अशोभनीय जल्दबाजी यानी कि इतनी जल्दबाजी में बढ़ना जो शोभा ना दे। His face grows suddenly angular and unsightly. अचानक से उसका चेहरा कोणीय और भद्दा हो जाता है। It is easy to excuse the shortcomings of early childhood. बचपन में बच्चों की कमियों को, बच्चों की खामियों को माफ़ करना आसान होता है। हम ये सोचकर बच्चों की खामियां माफ़ कर देते हैं कि अभी बच्चा छोटा है, धीरे-धीरे सीख जाएगा। But it is hard to tolerate even unavoidable lapses in a boy of 14. परंतु 14 साल के लड़के की अनअवॉइडेबल लैप्सेस यानी कि ऐसी खामियां जिसे टाला नहीं जा सकता, ऐसी खामियां जिसे अवॉइड नहीं किया जा सकता, ऐसी खामियों को सहन करना मुश्किल होता है। So friends, ये तो प्रकृति का नियम है कि कोई भी व्यक्ति परफेक्ट नहीं होता है, सब में कोई ना कोई खामी ज़रूर होती है। मुझ में भी खामी है, आप में भी खामी है, हम सब में कोई ना कोई खामी होती है। और ये जो खामियां होती हैं ये समय के साथ-साथ ख़त्म होती जाती है। जैसे जैसे व्यक्ति बढ़ता है, जैसे जैसे वो अपनी लाइफ को स्पेंड करता है, अनुभवी बनता है, वैसे वैसे उसकी खामियां दूर होती जाती हैं, ख़त्म होती जाती हैं। He becomes painfully self conscious. 14 साल का लड़का दर्दनाक रूप से आत्म जागरूक हो जाता है, यानी कि 14 साल का लड़का हर समय इस चिंता, इस दर्द में रहता है कि सामने वाला व्यक्ति उसके बारे में क्या सोचता है, सामने वाला व्यक्ति उसके प्रति क्या विचार रखता है, वो इसी चिंता, इसी दर्द में रहता है। अगर मैंने ये काम कर लिया तो सामने वाला क्या सोचेगा, अगर वैसा कर लिया तो क्या सोचेगा, अगर मैंने ऐसे कपड़े पहन लिए तो क्या सोचेगा। यानी कि उसे हर समय यही चिंता लगी रहती है कि सामने वाला मेरे बारे में क्या सोच रहा है। And when he talks with elderly people he is either unduly forward और जब चौदह साल का लड़का बड़े लोगों के साथ, बुजुर्ग लोगों के साथ बात करता है, या तो वो बहुत ज़्यादा आगे बढ़ जाता है और else so unduly shy that he appears ashamed of his own existence, या वो इतना ज़्यादा शर्मीला बन जाता है कि उसे अपने अस्तित्व पर, अपनी ज़िंदगी पर लज्जा आने लगती है, शर्म आने लगती है। Yet it is at this age that in his heart of hearts a young lad most craves recognition and love. इतना सब कुछ होने के बावजूद फिर भी जवान लड़के के दिल में पहचान और प्यार की जोरदार तलब होती है, लालसा होती है। वो पहचान और प्यार के लिए तरसता है। And he becomes the devoted slave of anyone who shows him consideration. और जो भी व्यक्ति उस पर ध्यान देता है, उसको महत्व देता है, उसकी भावनाओं का लिहाज करता है, वो उस व्यक्ति का समर्पित दास बन जाता है, समर्पित गुलाम बन जाता है। But none dare openly love him. परंतु कोई भी व्यक्ति चौदह साल के लड़के को खुले तौर पर प्यार करने की हिम्मत नहीं करता। For that would be regarded as undue indulgence, क्योंकि ऐसे प्यार को अनुचित प्यार माना जाता है। And therefore bad for the boy, और लड़के के लिए भी बुरा माना जाता है। So what with scolding and chiding he becomes very much like a stray dog that has lost its master. तो चौदह साल के लड़के को डांटने से, फटकारने से वो उस आवारा कुत्ते की तरह बन जाता है जो अपने मालिक को खो देता है। So friends, जो राइटर है Rabindranath Tagore जी, उन्होंने चौदह साल के लड़के की मनोस्थिति, मनोदशा के बारे में बताने की कोशिश की है। उन्होंने बताया कि जो चौदह साल का लड़का है वो विश्व में सबसे बड़ी रुकावट है। वो ना तो देखने में सुंदर होता है, ना ही उपयोगी होता है। अगर वो तुतलाकर बोलता है तो उसे बच्चा कह दिया जाता है। अगर वो बड़े लोगों की तरह बात करता है तो उसे अशिष्ट कह दिया जाता है। अचानक से उसका चेहरा कोनी और भद्दा होता है। वो बड़ी ही तेजी से बढ़ता है, इतनी तेजी से बढ़ता है कि उसके कपड़े छोटे पड़ जाते हैं। कोई भी व्यक्ति उसे प्यार करने की हिम्मत नहीं करता क्योंकि इसे लड़के के लिए बुरा माना जाता है। और अगर कोई व्यक्ति उसे डांट दे या उसको फटकार लगा दे तो वह उस आवारा कुत्ते की तरह बन जाता है जो अपने मालिक को खो देता है। So friends, चलिए आगे देखते हैं।
His own home is the only paradise that a boy of 14 can know. 14 साल का लड़का ये अच्छे से जानता था कि उसका अपना घर एकमात्र स्वर्ग है। To live in a strange house with strange people is little short of torture. अजनबी घर में अजनबी लोगों के साथ रहना किसी कष्ट से, किसी यातना से कम नहीं है। While it is the height of bliss to receive the kind looks of women and never to suffer their slights. परंतु उस घर की स्त्री से, उस घर की महिला से कृपा दृष्टि प्राप्त करना और कभी भी अनादर या अपमान ना सहना, ना झेलना सबसे बड़ा सुख है, परमानंद है, परम सुख है। It was an anguish to Fatik to be an unwelcome guest in his aunt's house. Fatik अपनी मामी के घर एक अनिष्ट अतिथि यानी कि बिन बुलाए मेहमान, अनवेलकम गेस्ट की तरह था, कॉन्स्टेंटली डिस्पाइज्ड, लगातार तिरस्कृत हो रहा था, and slighted by this elderly woman, और इस बुजुर्ग महिला द्वारा अपमानित हो रहा था। ये सब फातिक के लिए पीड़ादायक था, कष्टदायक था, दुखदायक था। If she ever asked him to do anything for her, he would be so overjoyed. अगर कभी फातिक की मामी फातिक को कुछ करने के लिए कह देती तो वो बहुत ज़्यादा प्रसन्न हो जाता, बहुत ज़्यादा खुश हो जाता। That his joy would seem exaggerated. उसकी जो प्रसन्नता थी, खुशी थी, वो दिखाई देती थी, वो प्रतीत होती थी। And then she would tell him not to be so stupid but to get on with his lesson. और फिर उसकी मामी उसको कहती, बेवकूफ़ मत बनो और अपनी पढ़ाई की तरफ ध्यान दो। There was no more backward boy in the whole school than Fatik. पूरे स्कूल में, पूरे विद्यालय में फातिक से ज़्यादा कोई भी पिछड़ा लड़का नहीं था। यानी कि फातिक ही एकमात्र ऐसा लड़का था जो पूरे विद्यालय में, पूरे स्कूल में सबसे कमज़ोर और सबसे पिछड़ा लड़का था। He gaped and remained silent when the teacher asked him a question. जब अध्यापक उससे कोई प्रश्न पूछते तो वह मुंह खुला एकटक देखता रहता और खामोश रहता। And like an overladen ass patiently suffered the many thrashing that were meted out to him. So friends, यहाँ पर जो राइटर हैं उन्होंने ओवरलेडन एस यानी कि एक भारी लादे हुए गधे की एग्जाम्पल दी है। उन्होंने इस एग्जाम्पल के द्वारा, इस उदाहरण के द्वारा ये समझाया है कि जैसे एक भारी लादे हुए गधे को उसके मालिक के द्वारा पीटा जाता है, उसकी धुनाई की जाती है और वो गधा बड़ी ही सहनशीलता से सारी मार को सहता है, झेलता है। उसी तरह से जो फातिक है वो भी एक भारी लादे हुए गधे की तरह है जिसे टीचर के द्वारा पीटा जाता है, उसकी धुनाई की जाती है और फातिक बड़े ही धैर्यपूर्वक सहनशीलता से सारी मार को सहता है, भुगतता है, झेलता है। When other boys were out at play, he stood wistfully by the window and gazed at the roofs of the distant houses. जब दूसरे बच्चे बाहर खेल रहे होते थे तो वह बड़ी ही उदासी से खिड़की के पास खड़ा हो जाता और टकटकी लगाकर दूर घरों की छतों को देखता रहता। And if by chance he espied children playing on the open terrace of a roof, his heart would ache with longing. और अगर संयोग से, इत्तेफाक से फातिक बच्चों को खुली छत पर खेलते हुए देख लेता तो उसका दिल तरस जाता, उसका दिल इच्छाओं से भर जाता। One day he summoned up all his courage and asked his uncle. एक दिन फातिक ने अपने सारे साहस को, अपनी हिम्मत को जुटाया, एकत्रित किया और अपने अंकल से पूछा, uncle when can I go home? उसने अपने मामा से पूछा, मैं घर कब जा सकता हूँ? His uncle answered, तो उसके अंकल ने जवाब दिया, उत्तर दिया, wait till the holidays come. जब तक छुट्टियां नहीं आ जाती तब तक प्रतीक्षा करो। But the holidays would not come till October and there was still a long time to wait. परंतु छुट्टियां अक्टूबर तक नहीं आएंगी और अभी इंतज़ार करने के लिए काफ़ी लंबा समय बचा था, काफ़ी लंबा समय बाकी था। One day Fatik lost his lesson book. एक दिन फातिक से फातिक की पाठ पुस्तक खो गई। Even with the help of books he had found it very difficult to prepare his lesson. यहाँ तक कि फातिक ने अपनी किताबों की मदद से, अपनी किताबों की सहायता से पाठ तैयार किया, परंतु उसे अपना पाठ तैयार करने में बहुत कठिनाई आई। But now it became impossible. परंतु अब उसके लिए पाठ तैयार करना असंभव था क्योंकि वो अपनी पुस्तक खो चुका था।
Day after day the teacher caned him unmercifully. दिन प्रतिदिन फातिक की टीचर फातिक को बड़े ही निर्दयी रूप में डंडे से मारती, छड़ी से पीटती। He became so abjectly miserable that even his cousins were ashamed to own him. Fatik की स्थिति बहुत ही कष्टदायक थी, दुखदायक थी। उसकी ऐसी हालत हो चुकी थी कि उसके कजन्स उसको अपना कहने में शर्म महसूस करते। They began to jeer and insult him more than even the other boys did. Fatik के कजन्स दूसरे लड़कों से ज़्यादा फातिक का मजाक उड़ाते, उसको चिढ़ाते, उसका अपमान करते, उसकी बेइज्जती करते। At last he went to his aunt and told her that he had lost his book. आखिरकार फातिक अपनी मामी के पास गया और बोला कि उससे उसकी पाठ्य पुस्तक खो गई है। With an expression of the greatest contempt, she burst out, You great clumsy country lout, how can I afford to buy you new books 5 times a month when I have my own family to look after? So friends, जब फातिक ने अपनी मामी को ये बताया कि उससे उसकी पाठ्य पुस्तक खो गई है, तो उसकी मामी अत्यधिक निंदा, अत्यधिक घृणा अभिव्यक्त करती हुई फूट पड़ी। ओ तुम अनाड़ी, बेढंगे, अशिष्ट, बेवकूफ लड़के, जब मेरे पास मेरी खुद की फैमिली है देखभाल करने के लिए, मैं अपनी फैमिली को संभालूं या तुम्हें महीने में 5 बार बुक्स खरीद कर दूं। So friends, फातिक की मामी ने फातिक को बहुत भला बुरा सुनाया। उसे कहने लगी कि मैं अपने परिवार के साथ-साथ कैसे तुम्हारा एक महीने में 5 बार किताबों का खर्चा उठा सकती हूँ। That night on his way back from school, Fatik had a bad headache and a shivering fit. उसी रात फातिक स्कूल से वापस आ रहा था, तभी फातिक को तेज सिरदर्द और कंपकंपी हुई। He felt he was going to have an attack of malaria. Fatik ने महसूस किया कि उसे मलेरिया होने वाला है। His one great fear was that he might be a nuisance to his aunt. Fatik का एकमात्र प्रमुख डर यही था कि अगर उसे मलेरिया हो गया तो वो अपनी मामी के लिए बाधा का कारण बन जाएगा, अपनी मामी के लिए रुकावट का कारण बन जाएगा। So friends, यहाँ पर जो फातिक था उसे ऐसा लगने लगा था कि अगर वो बीमार पड़ गया तो उसमें भी उसी की गलती है, उसकी मामी उसे इस गलती की वजह से डांटेंगी, उसको फटकार लगाएंगी, इसीलिए वो डर रहा था।
The next morning Phatik was nowhere to be seen. अगली सुबह फातिक कहीं भी दिखाई नहीं दिया, किसी ने फातिक को नहीं देखा। Search in the neighbourhood proved futile. सभी ने फातिक की आस पड़ोस में तलाश की, उसको ढूंढा, परंतु सब व्यर्थ साबित हुआ। The rain had been pouring in torrents all night. सारी रात भारी वर्षा होती रही। And those who went out to look for the boy were drenched to the skin. और जो भी लोग फातिक को ढूंढने के लिए बाहर गए वो सभी भीग गए, वो तरबतर हो गए। At last Bishambar asked the police to help him. अंत में बिशंबर ने पुलिस से कहा कि वह उनकी मदद करें। At nightfall a police van stopped at the door of the house. शाम के समय एक पुलिस वैन बिशंबर के घर के दरवाजे पर आकर रुकी। It was still raining and the streets were flooded. अभी भी बारिश हो रही थी और गलियों में पानी भर गया था। Two constables carried Phatik out in their arms and placed him before Bishambar. दो हवलदारों ने फातिक को अपनी बाहों में लिया और बिशंबर के सामने रख दिया। He was wet through from head to foot. Phatik सिर से लेकर पांव तक भीगा हुआ था। कवर्ड विद मड, कीचड़ से सना हुआ था। While his face and eyes flushed with fever, जबकि उसका चेहरा और उसकी आंखें बुखार के कारण लाल पड़ गई थी। And his limbs were trembling, और उसके अंग यानी कि उसका पूरा शरीर कांप रहा था। Bishambar carried him in his arms and took him inside the house. Bishambar ने फातिक को अपनी बाहों में लिया और घर के अंदर ले गया। When his wife saw him, she exclaimed, जब बिशंबर की वाइफ ने फातिक को देखा तो वो चिल्लाई, What a heap of trouble this boy has given us. Hadn't you better send him home? जब बिशंबर की पत्नी ने फातिक को देखा तो वो चिल्लाई कि इस लड़के ने हमें कितनी मुसीबतों का ढेर दिया है, हमें कितना परेशान किया है, क्या ये बेहतर ना होता कि अगर तुम इस लड़के को घर भेज देते। Phatik heard her words and sobbed aloud, Uncle, I was just going home, but they dragged me back again. Phatik ने अपनी मामी के ये शब्द सुनकर रोते रोते सिसकते हुए जोर से कहा कि मामा जी, मैं घर ही जा रहा था, लेकिन ये मुझे वापस यहाँ घसीट।
The fever rapidly increased and throughout the night the boy was delirious. Fatik का बुखार तेजी से बढ़ता गया और रात भर फातिक बेसुध रहा, बेहाल रहा। Bishambar brought in a doctor. Bishambar ने डॉक्टर को बुलाया। Fatik opened his eyes and looking up to the ceiling said vacantly, Uncle, have the holidays come yet? Fatik ने अपनी आंखें खोली और छत की तरफ ऊपर देखते हुए बेहोशी में कहा, मामा जी, क्या अभी तक छुट्टियां नहीं आई? क्या मैं घर जा सकता हूँ? Bishambar wiped the tears from his eyes. Bishambar ने अपने आंसू पोंछे and took Fatik's thin burning hands in his own और फातिक के पतले जलते हुए हाथों को अपने हाथों में लिया, यानी कि बिशंबर ने फातिक के पतले जलते हुए हाथों को पकड़ा and sat by his side through the night और उसके हाथ पकड़कर सारी रात उसके पास बैठा रहा। Again the boy began to mutter. Fatik फिर से बड़बड़ाने लगा। Till at last his voice rose almost to a shriek. आखिर तक फातिक की आवाज़ लगभग चीख उठी। Mother, he cried, don't beat me like that. Mother, I am telling the truth. Fatik ने रोते हुए कहा, माँ मुझे इस तरह से मत मारो, मैं सच कह रहा हूँ। So friends, यहाँ पर जो फातिक है वो बेहोशी की हालात में है, वो बेसुध है, उसे कुछ नहीं पता लग रहा कि वो क्या बोल रहा है, उसके आसपास क्या हो रहा है। फातिक को वही दृश्य याद आ जाता है जब उसकी माँ उसको पीटती है और वो चिल्लाता है, माँ मुझे इस तरह से मत मारो, मैं सच बोल रहा हूँ। The next day Fatik for a short time became conscious. अगले दिन फातिक को थोड़े समय के लिए होश आया। His eyes wandered round the room as if he expected someone to come. Fatik ने अपनी नजरें कमरे के चारों ओर इस तरह से घुमाई मानो उसे किसी व्यक्ति के आने का इंतजार हो, किसी व्यक्ति की आने की उम्मीद हो। At last, with an air of disappointment, his head sank back on the pillow. अंत में निराशा की भावना के साथ फातिक ने फिर से अपने तकिए का आश्रय ले लिया, यानी कि उसका सिर वापस तकिए पर लुढ़क गया। With a deep sigh, he turned his face to the wall. Fatik ने गहरी सांस ली और अपना चेहरा दीवार की ओर घुमा लिया।
Bishambar read his thoughts and bending down his head whispered, Phatik, I have sent for your mother. Bishambar ने फातिक के विचार पढ़ लिए थे, वो जान गया था फातिक क्या चाहता है। बिशंबर ने अपना सिर नीचे झुकाया और फातिक से धीरे से कहा कि मैंने तुम्हारी माँ को बुलावा भेज दिया है, मैंने तुम्हारी माँ को बुला लिया है। The day dragged on, दिन धीरे धीरे बीतता गया। The doctor said in a troubled voice that the boy's condition was very critical. Doctor ने बड़े ही परेशान स्वर में कहा कि फातिक की हालात बहुत नाजुक है। Phatik began to cry out, by the mark 3 fathoms, by the mark 4 fathoms, by the mark. So friends, जैसे कि आप सबको पता है कि फातिक बेहोशी की हालत में है, उसे कुछ नहीं पता कि उसके साथ क्या हो रहा है, वो क्या बोल रहा है। अब जो फातिक है उसे अपने जीवन के कुछ किस्से याद आ रहे हैं, जैसे कि हमने पीछे पढ़ा था कि वो बेहोशी में चिल्ला रहा है और अपनी माँ को कह रहा है मुझे मत मारो, मैं सच कह रहा हूँ। वैसे ही ये भी उसके जीवन का एक किस्सा है जो उसके सामने आ रहा है। अब जो फातिक है वो चिल्लाया, निशान के अनुसार 3 फैदम, निशान के अनुसार 4 फैदम, निशान के अनुसार। सो friends, सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि फैदम होता क्या है। फैदम का मतलब होता है इकाई, जिसे हम English में यूनिट कहते हैं। फैदम को पानी की गहराई मापने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। फैदम से ही पानी की गहराई को मापा जाता है। जो एक फैदम होता है वो 6 फीट के बराबर होता है, यानी कि 1 fathom is equal to 6 feet. Many times had he heard the sailors on the river steamers calling out the mark on the lead line. Phatik ने कई बार भाप से चलने वाले जहाजों के नाविकों से साहुल रेखा पर निशान को ऊंची आवाज में बोलते हुए सुना था। साहुल रेखा। So friends, साहुल रेखा एक पतली सी रस्सी या हम सूतली भी कह सकते हैं, ऐसी सूतली जिसकी मदद से नाविक पानी की गहराई को मापते हैं। So friends, मैं आपको एक उदाहरण देती हूँ जिससे आपको अच्छे से समझ आ जाएगा, तो प्लीज़ ध्यान से सुनिए। जब मिस्त्री दीवार बनाता है तो वो एक पतली सी रस्सी या सूतली का इस्तेमाल करता है जिसके एक कोने पर कुछ वजनदार बंधा होता है। So friends, जो वो वजनदार चीज होती है वो एक मेटल की बनी होती है जिसकी कोन शेप होती है, उसे प्लम बॉब कहते हैं, जबकि दूसरा कोना उसका खाली होता है। So friends, आपने देखा भी होगा कि दीवार बनाते समय सूतली को बांधा जाता है जिससे दीवार की लंबाई चौड़ाई को मापा जाता है और उस सूतली से ही पता लगता है कि दीवार स्ट्रेट लाइन में है या नहीं है।
उस उतली को हिंदी में साहुल रेखा कहते हैं, जबकि English में उसे प्लम्ब लाइन कहते हैं। सो friends, साधारण शब्दों में अगर कहा जाए, जब जब पानी की गहराई को साहुल रेखा से मापा जाता है तब तब पानी में निशान लगा दिए जाते हैं और नाविक जोर जोर से बोलते हैं, निशान के अनुसार तीन फैदम, निशान के अनुसार दो फैदम। Now he was himself plumbing an unfathomable sea. अब फातिक स्वयं अथाह सागर की गहराई को नाप रहा था, जो भी उसके कष्ट थे, दुख थे, उन्हें समेट रहा था। Later in the day Fatik's mother burst into the room like a whirlwind. दिन की आखिरी घड़ी फातिक की माँ एक चक्रवात की तरह कमरे में घुसी and rocking herself to and fro from side to side began to moan and cry. और इधर उधर एक तरफ से दूसरी तरफ डगमगाते हुए विलाप करने लगी, रोने लगी। Bishambar try to calm her. Bishambar ने अपनी बहन को शांत करने की कोशिश की, but she flung herself on the bed. परंतु उसने अपने आप को बिस्तर पर पटक दिया and cried, Fatik my darling, my darling, और चिल्लाई, फातिक मेरे प्रिय, मेरे बच्चे। Fatik stopped his restless movements for a moment. Fatik ने एक पल के लिए अपनी बेचैनी रोक दी। His hand ceased beating up and down. उसके हाथ ऊपर नीचे होना बंद हो गए। He said ah. फातिक ने कहा आ। The mother cried again. उसकी माँ फिर रोने लगी। Fatik my darling, my darling, Fatik मेरे बच्चे, मेरे प्रिय। Very slowly Fatik's eyes wandered, but he could no longer see the people around his bed. Fatik ने बड़े ही धीरे से अपनी आंखें इधर उधर घुमाई, परंतु अब वो अपने बिस्तर के आसपास खड़े लोगों को और नहीं देख सकता था। At last he murmured, आखिर में वो बड़बड़ाया, Mother the holidays have come. माँ छुट्टियां आ गई हैं। So friends, ये फातिक का लास्ट डायलॉग था, Mother the holidays have come. So friends, इस कहानी के जो राइटर हैं Rabindranath Tagore जी, उन्होंने इस कहानी में घर के महत्व के बारे में समझाया है कि घर कैसा भी हो, बड़ा हो, छोटा हो, झोंपड़ी हो या महल हो, घर घर होता है और सबके लिए स्वर्ग होता है। घर एक ऐसा स्थान होता है जहाँ पर हम अपने सुख दुख खुशी गम को बांटते हैं। घर एक ऐसा स्थान है जिसे हमारे पैर तो छोड़ सकते हैं परंतु हमारा दिल नहीं छोड़ सकता। So friends, यहाँ पर हमारा lesson number 6 the homecoming complete होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स करेंगे। अगर आपको कोई डाउट है या कोई क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन, इंस्टाग्राम किसी पर भी पूछ सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें।
आप टेलीग्राम पर SATGURU INSTITUTE चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर भी आप SATGURU INSTITUTE को फॉलो कर सकते हैं। Thanks for watching this video. Keep watching SATGURU INSTITUTE.